मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी डॉक्टर जीतेंदर सिंग स्री पिके मिश्रा जी, स्री राजवी गोबा जी स्री श्री निवाशन जी और इसकारकम में जुड़े सभी कर्मियोगी साथियो देवी और सज्जनो आप सभी को सिविल से बाद दिवस की बहुत बहुत सुपकामना है इस साथ का सिविल सर्विस दे बहुत जादा महत्मकूर है एक ऐसा समय है जब देश ने अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं एक ऐसा समय है जब देश ने अगले 25 वर्षों के विराट, विशाल, लक्षों को प्राप्त करने के लिए तेजी से कदम बढ़ाना शुरू किया है देश को आजहादी के इस अमरत काल तक लाने में उन अधिकारियों की बड़ी भूमी का रही जो 15, 20, 25 साल पहले इस सेवा में आए अब आजहादी के इस अमरत काल में उन युवा अधिकारियों की भूमी का सबसे बड़ी है जो अगले 15, 20, 25 साल इस सेवा में रहने वाले हैं इसलिए मैं आज भारत के हर सिविल सेवा अधिकारी से यही कहूंगा कि आप बहुत भाग्यशाली है मुझे पुरा विश्वास है कि मेरी बात में आपको वहरोसा होगा हो सकता है कुछ लोग नभी मानते हो कि भाग्यशाली नहीं है अपने अपनी सोच हर किसी को मुबारक आपको इस कालखन में देश की सेवा करने का मोका मिला है आज हाजी के अम्रितकाल में देश के स्वाधिंता सेनानियों के सप्णों को पूरा करने का दाई तो हम सभी पर है हमारे पास समय कम है लेकिन सामर्थ भरपूर है हमारे लक्ष कठीन है लेकिन होसला कम नहीं है हमें पहाड जैसे उंचाई भले चड़नी है लेकिन इरादे आस्वान से भी उंचे जादा उंचे है पिछले नव वर्षों में भारत अज जहां पहुचा है उसने हमारे देश को बहुत उंची च्छलान के लिए तयार कर दिया है मैं अक्सर कहता हूं कि देश में बिरोक्रसी वही है अधीकारी कर्मचारी वही है लेकिन परणाम बदल गए है पिछले नव वर्षों में भारत अगर विश्व पटल पर एक विजिस्ट भुमिका में आया है तो इसमें आप सबका सयोग बहरा महत्वकून रहा है पिछले नव वर्षों में अगर देश के गरिब से गरिब को भी सूर्शाशन का विश्वास मिला है तो इसमें भी आपकी महनत ने रंग लाया है पिछले नव वर्षों में अगर भारत के विकास को नई गति मिली है तो ये भी आपकी भागीदारी के मिना संभव नहीं था कोरोना के महा संकट के बावजूत आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता है आज भारत फिंटेक वर्ड में चाया हुआ है डिजिटल पेमेंट्स के मामले में भारत नंबर वन है आज भारत दुनिया के उन देशों में है जहां मोबाइल डेटा सबसे सस्ता है आज भारत में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप स्टिम है आज देश की ग्रामिड अर्थ ववस्ता बहुत बड़े परिवर्तन के दौर से गुजर रही है 2016 के मुकाबले आज देश में दस गुना जादा तेजी से रेल लाइनों का इलेक्रिफिकेशन हो रहा है 10 टाइम 2014 के मुकाबले आज देश में दो गुनियर अपतार से नेशनल हाइवेज का निर्माण हो रहा है 2014 के मुकाबले आज देश के पोर्स में कैपिसिटी अग्मेंटेशन लगवग दो गुना हो चुका है 2014 के मुकाबले आज देश में एरपोर्स की संख्या भी दो गुना से जादा हो चुकी है आज यहां जो पुरसकार दिये गए हैं वो देश की सभलता में आपकी इसी भागेदारी को प्रमानित करते हैं आपके सेवा भाव को परिलक्षित करते हैं मैं सभी पुरसकृत साथियों को फिरेगवार बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों बीते वर्ष 15 अगस्त को मैंने लाल किले से देश के सामने पंच प्राणों का आवान किया है विक्सीद भारत के निर्मान का विराट लक्ष हो गुलामी की हर सोच से मुक्ति हो भारत की विरासत पर गर्व की भावना हो देश की एकता एक जुर्ता को अंदिरंतर ससक्त करना हो और अपने करतव्यों को सर्वो परी रखना हो इन पंच प्राणों की प्रेना से जो उर्जा निकलेगी वो हमारे देश को वो उंचाई देगी जिसका वो हमेशा हगधार रहा है मुझे देखकर में अच्छा लगा कि आप सभी ने इस वर्ज सिविल सेवा दिवस की थीम का भी विक्सीद भारत रखी है विक्सीद भारत के निर्मार के पीछे क्या सोच है यह उस पुस्तक में भी जलगता है जिसका अभी विमोचन हुआ है विक्सीद भारत सिर्फ आधुनिक इंफ्रास्टेक्चर या आधुनिक निर्मार तक सिमित नहीं है विक्सीद भारत के लिए आवशक है भारत का सरकारी सिस्टिम हर देश वासी की आकांशों तो सपूर्ट करे विक्सीद भारत के लिए आवशक है भारत का हर सरकारी कर्मचारी देश वास्यों के सपनों को सच करने में उनकी मदद करे विक्सीद भारत के लिए आवशक है भारत में सिस्टिम के साथ जो नेगिटिविटी बीटे दसकों में जूड़ी थी वो positivity में बढ़ ले हमारा system देश वाचियों के सहायक के रूप में अपनी भूमिका को आगे बढ़ाए साथियों आज़ाजी के बात के दसकों का हमारा अनुभू रहा है योजनाएं कितनी भी बहतर हो कागज पर कितना ही शांदार रोड में क्यों न हो लेकिन अगर last mile delivery ठीक नहीं होगी तो अपेक्षित प्रणाम नहीं मिलेंगे आप बरी भाती जानते हैं कि पहले के system की ही देन थी कि देश में चार करोर से जादा फरजी gas connection थे ये पहले की system की ही देन थी कि देश में चार करोर से जादा फरजी राशनकार थे ये पहले की system की ही देन थी कि देश में एक करोर कालपनिक महिलाओं और बच्चों को महिलाओं और बाल विकास मंत्राले की साहिता जा रही थी कि पहले की system ही थी और उसी की देन थी कि अल्प संख्चक मंत्राले करीब तीस लाख फरजी युवाओं को स्कॉलर सिप्ता लाग देता रहता था और यह भी पहले की system की देन्या है कि मंद्रेगा के तहट देश में लाखों ऐसे फरजी एकाउंटन बने लाखों ऐसे समीकों के पैसे ट्रांसपर किये गए जिनका अस्तित्व ही नहीं था अब सोचिए जिनका कभी जन्ड में ही नहीं हुआ वो सिर्फ कागजों में पैदा हुए ऐसे लाखों करोडों फरजी नामों की आड़ में एक बहुत बड़ा एको सिस्टिम ब्रस्टाचार में जूटा था आज देश के प्रयासों से आप सभी के प्रयासों से ये सिस्टिम बड़ा देश के करीब करीब तीन लाग करोड रुपिये गलत हाथों में जाने से बचे हैं आप सब इसके लिए अभिरंदन के अधिकारी है आज ये पैसे गरिबों की भलाई के काम आ रहे हैं उनका जीवन आसान बना रहे हैं साथियों जब समय सिमित हो तो ये तैय करना बहुत महतुमर हो जाता है कि हमारी दिशा क्या होगी हमारी कारेशेली क्या होगी आज चुनोती ये नहीं है कि आप कितने एफिशन्ट है बल्कि चुनोती ये तैय करने में है कि जहां जो डेफिशन्सी है वो कैसे दूर होगी अगर हमारी दिशा सही होगी तो एफिशन्सी की स्टेंट बढ़ेगी और हम आगे बढ़ेंगे लेकिन अगर डेफिशन्सी होगी तो हमें वो परणाम नहीं मिलेंगे जिसके लिए हम प्रयास कर रहे थे आप याद करिए पहले डेफिशन्सी की आड़ में हर सेक्टर की छोटी से छोटी चीश को कंट्रोल करने के तरीके बनाए जाते थे लेकिन आज वही डेफिशन्सी एफिशन्सी में बद्री है आज वही एफिशन्सी पॉलिसी से जुड़ी छोटी सी छोटी बादाओं को पहचान कर रही है ताकि उन्हें हताया जा सके कि पहले यह सोच थी कि सरकार सब कुछ करेगी लेकिन अब सोच यह है कि सरकार सब के लिए करेगी अब सरकार सब के लिए काम करने की भावना के साथ ताइम और रिसोर्सिस का एफिशन्टली उप्योग कर रही है आज की सरकार का देह है नेशन फर्स्ट सिटीजन फर्स्ट आज की सरकार की प्रात्पिकता है वंचीतों को वरियता आज की सरकार एस्पिरेशनल डिस्टिक तक जा रही है एस्पिरेशनल ब्लॉक्स तक जा रही है आज की सरकार देश के सिमावर्ती गाउं को आखरी गाउं न मानकर उन्हें फर्स्ट विलेज मानते हुए काम कर रही है वाइब्रेट विलेज योधना चला रही है ये बीते वर्षों में हमारी सरकार की बहुत बड़ी पहचान रही है लेकिन हमें एक और बात हमेशा धान दख लिए है हंड्रेट परसंट सेचुरेशन के लिए हमें इससे भी अधिक मेहनत की इनोवेटिव समाधानों की पल पल जरुरत पड़ेगी अब जैसे डिजिटल इंडिया का इतना व्यापक इंट्रास्रेक्टर हमारे पास उपलब्द है इतना बड़ा डेटा सेट हमारे साब पास है लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि हर विभाग अपने अपने हिसाब से वही जानकारी वही दस्तावेश मांगता है जो पहले से ही किसी न किसी डेटाबेश में मौझूद है प्रसाशन का बहुत बड़ा समय एनोसी प्रमान पत्र क्लियरेंस इन ही सब कामों में चला जाता है हमें इनके सॉलुशन निकालने ही होगे तभी इज अब लिविंग बढ़ेगी तभी इज अब बिजनेस बढ़ेगा मैं आपको पी एम गतिशक्ती नेस्टन मेस्टर प्लान का वे उधार देना चाहता हूँ इसके तहब हर प्रकार के इंफ्रसक्तर से जुड़े डेटा लेयर से एक ही प्रेट्फरम पर प्लब्दा है इसका हमें अधित से अतिक उप्योग करना है हमें सोशिल सेक्टर में बेटर प्लानी और एडिकुशन के लिए पी एम गतिशक्ती का जादा से जादा इस्तमाल करना चुड़ेगे इससे हमें लोगों की जरुदों को आइडेंटिफाय करने में और एजुकेशन में आने वाली मुश्किलों को दूर करने में मदद मिलेगी ही मिलेगी इससे डिपार्टमेंट्स के बीच डिस्ट्रिक और ब्लॉक के बीच संवाद और सरल होगा इससे हमारे लिए आगे की ज्यादा आसान होगा साथियों आजादी का ये अम्रुत का ये टाइम पिरियर भारत के सभी सरकारी कर्मिचारियों के लिए जितने बड़े अवसर लेकर आया है उतना ही चुनोतिपुन भी है इतनी सारी उपलब्धियों के बावजूत तेज गटी से हासिल हुई सभलताओं के बावजूत मैं इसे चुनोति क्यों कह रहा हूँ और मैं मानता हूँ कि इस बात को आपको भी समझ रहा हूँ आज भारत के लोगों के एस्पिरेशन्स उनकी आकांच शाय बहुत तेजी से बढ़ रही है विक्सित भारत के लिए दवस्ताओं में बढ़लाओं के लिए अब देश वासी और जादा इंतजार नहीं करना चाहते देश के लोगों की इस एस्पिरेशन को पूरा करने के लिए हम सबको आपको पूरे सामर्थ से जुटना ही होगा तेजी से निर्ने लेने होगे उन निर्ने को उतनी ही तेजी से लागू कर रहा होगा और आपको एक और बात का ध्यान अवश्य रखना होगा कि आज और यह मैं कह रहा हूं इसलिए नहीं आप भी अनुहव करते होंगे आज पूरे विश्व भी की भी पूरे विश्व की भी भारत से अपिक्षाएं बहुत जादा बढ़ गई हैं दुनिया भर के एक्सपर्ट्स विभिन्न अंतराश्ट्य समस्ताएं यह कह रही है कि भारत का समय आ गया है इंडिया's time has arrived ऐसी स्थिति में भारत की बेरोक्रशी को एक भी पल घवाना नहीं है आज मैं भारत की बीरोक्रशी से भारत के हर सरकारी कर्मुचारी से चाहे वह राज्य सरकार में हो या केद्र सरकार में मैं एक आगे जुरूर करना चाहता हूँ, देश ने आप पर बहुत भरोसा किया है, आप मोका दिया है, उस भरेसों को कायम रखते हुए काम करिए, मैं आप से अक्सर कहता हूँ, कि आपकी सर्विस में आपके नेड़ों का अधार सिर्प और सिर्प देश हित होना चाहिए, हो सकता है, फिल में आपको किसी एक व्यक्ति के लिए कोई फैसला लेना हो, किसी एक समूँ के लिए कोई फैसला लेना हो, लेकिन तब भी आप ये जरूर सोचें कि मेरे इस निर्णे से निर्णे भरी छोटा क्यों न हो मेरे इस निर्णे से देश का क्या भला होगा यानि आपके लिए कसोटी देश हीत ही है और मैं आज भारत की विरोकर्शी के लिए इस कसोटी बैए एक और बात जोड़ना चाहता हूँ मुझे भी स्वास है आप इस कसोटी पर भी खरा उतरेंगे साथियों किसी भी लोगतंत्र बैए राज नितिक दलों का बहुत महत्वा होता ही है और यह आवश्यक्त भी है और यह लोगतंत्र की ब्यूटी है हर दल की अपनी विचान धारा होती है सम्विधान ने हर दल को यह अधिकार दिया है लेकिन एक बिरोक्रेट के तोर पर एक सरकारी कमचारी के तोर पर अब आपको अपने हर निड़े में कुछ सवालों का अवश्य धान रखना ही पड़ेगा जो राजनीतिक दल सत्ता में आया है वो टैक्स पेर्स मनी का इस्तिमाल अपने दल के हित के लिए कर रहा है या देश के हित के लिए कर रहा है उसका उप्योग कहां हो रहा है यहां आप लोगों को देखना ही होगा दोस्तों वो राजनितिक दल अपने दल के विस्तार में सरकारी धन का उप्योग कर रहा है या फिर देश के विकास में उस पैशों का इस्तबाल कर रहा है वो राजनितिक दल अपना वोट बैंक बनाने के लिए सरकारी धन लुटा रहा है या फिर समी का जीवन आसान बनाने के लिए काम कर रहा है वो राजनितिक दल सरकारी पैसे से अपना प्रचार कर रहा है या फिर इमान बारी से लोगों को जागरुप कर रहा है वो राजनेतिक दल अपने कारकरतां को ही विविन संस्ताओं में निक्त कर रहा है या फिर सब को पारदर्सी रुप से नोक्री में आने का अवसर दे रहा है वो राजनेतिक दल नित्यों में इसलिए तो फ्रेबिनल नहीं कर रहा है तागि उसकी आकाओं की काली कमाई के नए रास्ते बने आप अपने हर फैसले से पहले इन सवालों के बारे में जरूर सोचे सदाल पटेल जिस ब्यूरोक्रिसी को स्टील फ्रेम अफ इंडिया कहां करते से उसी ब्यूरोक्रिसी को उनके अपेशाओं पर भी खरा उतरना है क्योंकि अब अगर व्यूरोक्रिसी से चुक होई तो देश का धन लुट जाएगा टैक्सपेर्स मनी तबाह हो जाएगा देश के युवाओं के सपने चकना चूर हो जाएगे साथियों जो युवाँ बीते कुछ वर्षों में या पिछले दसक में देश की सिविल सेवा से जुड़े है उन्हें में कुछ बाते विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ आप भी जांते हैं कि जीवन जीने के दो तरीके होते हैं पहला गेटिग ठिंग्स डटन और दूसरा लेट थिंग्स हैपन पहला अच्टिव एक्टिटूड है और दूसरा पैसिव एक्टिटूड का प्रतिमीन है पहले तरीके से जीने वाले व्यक्ति की सोच होती है कि हाँ बढलाव आ सकता है दूसरे तरीके में विश्वास करने वाला व्यक्ति कहता है ठीक है रहने दो सब ऐसे ही चलता है पहले से भी चलता है आगे भी चलता रहेगा वो तो अपने आप हो जाएगा ठीक हो जाएगा गेटिंग थिंग्स डन ये यकीन रखने वाले आगे बढ़कर निम्मेदारी लेते हैं जब उन्हें टिम में काम करने का अवसर मिलता है तो वो हर काम का ड्राइविंग फोर्स बन जाते हैं लोगों के जीवन में बड़लाव लाने के ऐसी ज्वलंत इच्छा से ही आप एक ऐसी विरासर छोड़ जाएंगे जिसे लोग याद करेंगे आपको ये भी याद रखना होगा कि एक अपसर के रूप में आपकी सभलता इस बात से नहीं आ की जाएगे कि आप ने अपने लिए क्या हासिल किया आपकी सभलता का आकलन इस बात से होगा कि आपके काम से आपके कैरियर से दूसरों का जीवन कितना बड़ला है जिनका जीवन बदलने की जिम्मेदारी आपके पास थी वे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इसलिए आपको ये हमेशा याद रखना है गुड गवर्नंस इदकी जब पीपल सेंट्रिक गवर्नंस होती है जब डेवलेप्मेंट ओरियंटेड गवर्नंस होती है तो वो समस्याओं का समाधान भी करती है और बहतर रिजल्ट भी देती है गुड गवर्नंस में जनता के प्रती जबाब दे ही होती है एकी राज में एक जिल्ला अच्छा परफॉर्म करे और दूसरा न करे तो इसके पिछले असली वज़र गुड गवर्नंस का अंतर ही होता है हुआ हमारे सामने अच्परेश्टल beside any है हमने जब जोससे भरे देश के युवा अपसरों administrators को वहां नीमλη किया और दो नतीजे गशाव में फाले नाएं कि आज अने अट इस्परेश्टल deposit developing境 स्कमें देशन दूसरे जिलों से भी बहुत अच्छा Wireส करेंगे पीपल्स पार्टिसिपेशन पर फोकस करेंगे तो जनता बेभी ओनर्शिप का भाव उसकी भावनात और अधिक मजबूत होगी और जनता जनार्दन किसी भी योजया की ओनर्शिप ले लेती है तो अभूत पुर्वन नतीजे आना सुनिश्चित हो जाता है अब स्वच्छ भारत अभियान देख लीजिए अम्रुद सरोवर अभियान देख लीजिए जोई जीवन मिशन देख लीजिए इनकी सफलता का बड़ा अधार जनता द्वारा ली गई उनर्शिप है साथकियों मुझे बताया गया है कि आप अपने जीले की आकांख्षों को ध्यान में रखते हुए एक डिस्ट्रिक वीजन एट हंडेट तायार कर रहे हैं ऐसा ही वीजन 25 तर तक होना चाहिए अपने ग्रहम पंचाइद अपने बॉगल अपने अपने इ इस ठीक अपने राज में हमें किन सेक्टर पर फोकस करना है इन्वेस्ट्मेंट्स को अकर शिस करने क्लिए कौन-कौन से बढ़लाव करने हैं हमारे जीले ब्लॉक या पंचायक में कौन से प्रोडक्स हैं जिन हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं या उस तर तक ले जा सकते हैं इनको लेकर एक सबस्ट वीजन हमारे पास होना चाहिए आप अपने छेतर में स्थानी उत्मादों को बढ़ावाद देने के लिए MSME और SWEM सहाता समुतों के बीश कड़ियों को जोड सकते हैं आप सभी के लिए लोकल टैलेंट को पोसाइज कर रहा हूं लोकल एंट्रप्रिनर्शिप को सपोर्ट करना स्टार्ट अप कल्चर को बढ़ावा देना मैं समझता हूं कि यह समय की मांग है सात्रियों हेर अब दोर और मेंड रहते हुए मुझे 20 साल से भी ज़्यादा सभय हो चुका है आप मैंसे कई लोग बरसों से मेरे साथ काम कर रहे हैं और मैं तो कहूंगा मेरा सभव भाग्या है कि आप जयसे साथियों के साथ मुझे काम करने कायोसर मिला है अब जानते हैं कि मैंने हमेशा क्या पे कि आज आप सब civil servants के बीच mission कर्मयोगी एक बड़ा अभ्यान बन चुका है Mission कर्मयोगी का मकसद है civil servants के full potential का उप्योग कर रहा है Capacity Building Commission इस अभ्यान को पुरी मजबूत्री से आगे बढ़ा रहा है मेरा यह भी मानना कि training और learning कुछ महिनों की अप्चारिकता बनकर नहीं रहनी चाहिए इसलिए training और learning से जुड़ा quality material हर जगह हर समय उप्लद्ध हो इसके लिए आई गौड प्लेट्फरम बनाया गया है अब सभी नए रिक्रूट्स को आई गौड पर कर्मयोगी प्रारम के orientation module के साथ भी train किया जा रहा है साथियों बीते वर्षों में सरकार ने बिरोकसी को एक और बंधन से मुक्ति दिलाई है यह बंधन का प्रोटोकॉल और हरायरी का बंधन आप जानते हैं कि हरार्टी के बंधनों को तोड़ने की शुरुआद भी मैंने खुद किया है मैं लगाता हूं सेक्रेटरी से ले करके आसिस्टन सेक्रेटरी तक से मिलता हूं मैं ट्रेणी अपसरों के साथ मुक्त करता हूं हमने डिपांटमेंट के भीतर हर किसी की भागी दरी बढ़ाने के लिए नए आइडियाज के लिए केंदर सरकार में भी चिंतन सभीरी को बढ़ावा दिया है हमारे प्रयासों से एक और बड़ा बढ़ावाया है पहले बरसों त केंदर सरकार में काम का अनुभावी नहीं होता तो वो केंदर हम के प्रोग्राब्स को जमीन पर लागू कैसे करें रहे हमने असिस्टम्स सेकरेटरी प्रोग्राम के जरिया इस गैप को भी भरने का प्रयास कि अब युवां आईयस अपने केरियर की शुरू अध में ही कें कि लिए और सीखर पर ले जाने के लिए निरंटर कोशिश कर लिए हैं शाथियों विक्षित भारत के लिए हैं पटीस वर्सों की अमुर्त यात्रा को देश दे करतव्यकान माना है आजहादी की सतादी देश की स्वन सतादी तब होगी जब हम कर्तव्यों को पहली प्रात्विक्ता देंगे कर्तव्य हमारे लिए विकल्प नहीं संकल्प है यह समय तेजी से बजलाओं का समय है आपकी भूमिका भी आपके अधिकारों से नहीं आपके कर्तव्यों और उनके पानन से तैफ होगी नए भारत में देश के नागरिक की ताकत बड़ी है भारत की भी ताकत बड़ी है इस नए भरते भारत में आपको एहम भूमिका निभाने का आउसर मिला है आजादी के सो साल बाद जब इतिहास आकलन करेगा तो आपके पास अवसर है कि उसमें एक प्रमुख नाम आपका भी हो आप गर्व से कहें कि मैंने देश के लिए नई व्यवस्ताओं के स्रिजन में भूमी का निभाई है कि मुझे भी स्वास है कि आप सभी राष्ट निर्मान में अपनी भूमी का को विस्तार देते रहेंगे के पेसिटी बिल्लिंग हर पर हमारी कोशित रहनी चाहिए खुद के लिए अबी के लिए भी और व्यवस्ता के लिए भी हमें रुत्र अूत्त अन्व्यू को पार करने की स्थित्यों पढ़त करता ही झाला को सुब इसवास है कि सिप्य साफिस्देश हैि आई बार शी की रिच्व नहीं है ये सिबिल से भिष्टे संकल्पों का सबाय है ये सिबिल से भिष्टे नए निर्णयों का समय है निर्णयों को निर्धारी समय में कारिया नवित किरने का उत्सावर उर्जा से भरने का आउसर है इस अवसर से एक नई उर्जान, नई प्रेणा, नगे शक्ति, नया सामर्द, नया संकल को यह ले करके हम चलेंगे, तो जिन सिद्धियों को प्राप्त करना चाहते हैं, उन सिद्धियों को हम खुद चू करके देखेंगे, इसी विश्वास के साथ, मेरी आपको बहुत बहु